क्या gaming chairs worth it हैं? हाँ, बट क्या वो नेसेसरी हैं? बिल्कुल भी नहीं। देखो, मैं 12 महीने एक बहुत ही अच्छे ब्रांड की तरफ से आने वाली चेयर यूज़ कर चुका हूँ और अब मैं एक लॉन्ग टर्म gaming chair पे ओपिनियन बता सकता हूँ। मैं ऑनेस्टली तुम्हें बता रहा हूँ, 12 महीने इस नील कमल की gaming chair को यूज़ करके जो मुझे थर्टीन थाउजेंड रुपीज़ की पड़ी थी पिछले साल दिवाली सेल पे, मैं ये चीज़ ज़रूर बोल सकता हूँ कि gaming chairs किसी के लिए भी नेसेसरी नहीं है। हालांकि मैं ये ज़रूर बोलता हूँ इसके बहुत प्रोज एंड कॉन्स हैं जिसको हम थोड़ा डिस्कस करते हैं पहले। तो gaming chairs में अगर पहले प्रोज की बात करें तो इसका एक्सपीरियंस बहुत अच्छा है। थोड़ा उठ के you know थोड़ा बैक को रेस्ट दे देता हूँ या ऐसा कुछ कर लेता हूँ, मेरे को कोई ऐसी ज़रूरत नहीं है। चेयर पे बैठे हुए मैं एकदम कंफर्ट में बैठता हूँ और बिना किसी प्रॉब्लम के बैठता हूँ। उसके बाद कंफर्टेबल के साथ साथ ये एडजस्टेबल भी बहुत ज़्यादा है। लिटरली गेम्स के हिसाब से अगर तुम कंट्रोलर जिस तरीके से पकड़ते हो या कीबोर्ड माउस कैसे पकड़ते हो उस तरीके से भी ये थोड़ी बहुत कस्टमाइज हो जाती है। बहुत मिनिमल कस्टमाइजेशन है बट बहुत अच्छी लगी मुझे इसके अंदर। और ऑब्वियसली जो फेमस 180 डिग्री कर्व करती है चेयर, ये वो भी करती है और मुझे काफ़ी अच्छी लगती है ऑनेस्टली। बट वो चीज़ मुझे ऐसा लगता है बहुत रेगुलर बेसिस पे तो यूज़ नहीं होती, पर जब भी होती है, जैसे अगर इसको रिक्लाइनर बना के मुझे अपने मॉनिटर पे कुछ देखना हो तो वो फील आती है। और वो 2-3 घंटे की जब मैं मूवी देखता हूँ कोई तो मैं ज़रूर करता हूँ, छोटी मोटी वीडियोज़ में मैं उसको प्रेफर नहीं करता। और इसी के साथ साथ अगर कॉन्स की बात करें तो मुझे ये एक्सपेंसिव लगती है, because इसका एक सब्सटीट्यूट बताने वाला हूँ जो बेटर है इससे, इस वीडियो के एंड में बताऊँगा, और वो होने वाला है not for every one भी है ये, मेरे को ऐसा लगता है थोड़ा। फिर उसके बाद मुझे ऐसा लगता है कि क्यों मैं तुम्हें बोल रहा हूँ कि ये सबके लिए नेसेसरी नहीं है। देखो नेसेसरी क्या होता है, जो तुम्हारे को ज़रूरत हो। ब्रो ज़रूरत तभी होती है जब तुम 6 से 7 घंटे से ज़्यादा या इतना एटलीस्ट काम एक टेबल पे बैठकर करते हो। अगर तुम एक कॉलेज गोइंग या स्कूल गोइंग स्टूडेंट हो जो 2 घंटे गेम खेलता है या 2 घंटे अपने फ्रीलांसिंग का या कुछ भी अपना पैशन का काम करता है, कोई ज़रूरत नहीं है ये चेयर की। लिटरली भाई वुडन या फिर प्लास्टिक चेयर से भी तुम्हारे 2 घंटे ईजिली निकल जाएंगे। बट हाँ, अगर तुम एक कोडर हो, प्रोफेशनली कोई काम करते हो या gaming क्रिएटर हो या कुछ भी टाइप का डेस्क जॉब करते हो, तो चेयर एक बहुत एसेंशियल एलिमेंट है तुम्हारी हेल्थ के लिए भी और तुम्हारे लाइफस्टाइल के लिए भी। इसीलिए मैं बोलूँगा इन्वेस्टमेंट ज़रूर करो इस प्रोडक्ट में, not like इस प्रोडक्ट में, इस चेयर में, पर हाँ एक अच्छी चेयर में इन्वेस्ट करो। मैं ये नील कमल के लिए कोई वीडियो नहीं बना रहा हूँ, ये मेरा पर्सनल ओपिनियन है कि ये बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है और ये मैंने पर्सनली फील करी है। नेक पेन्स, बैक पेन्स बहुत कम हो जाते हैं, ऑलमोस्ट ख़त्म ही हो जाते हैं अगर तुम एक अच्छी चेयर खरीद लो। और इसी के साथ साथ जो ऑनेस्टली मुझे पर्सनली लगता है इससे भी बेटर ऑप्शन रहेगी, वो रहेगी एक ergonomic chair. Ergonomic chair में फ़ायदा ये होगा कि पहली बात तो वो इतनी फ्लैशी डिज़ाइन के साथ नहीं आएगी, वो लेदर डिज़ाइन के साथ नहीं होगी, इसलिए थोड़ा सा तुम्हारे को बैक कूल ज़्यादा लगेगी तुम्हारी। और personally it is a high chance कि तुम्हें वो थोड़े से कम रेट्स पे भी मिल जाए। देखो डिपेंड करता है, बहुत ब्रांड्स की इससे भी महंगी आती हैं, पर कुछ ब्रांड्स की 11-12 की रेंज में या 13 की रेंज में आ जाती हैं और वो एक ज़्यादा प्रैक्टिकल परचेज है।
उसके साथ साथ ऐसा नहीं है gaming chairs बिल्कुल ही वर्थ इट नहीं है। मैं पर्सनली एक साल से चला रहा हूँ और एक्सपीरियंस बहुत बढ़िया है। लिटरली तुम्हें जो प्रॉब्लम्स किसी भी टाइप की कंफर्ट के रिलेटेड आती हैं वो नहीं आएंगी, बट स्टिल ये एक बहुत सिलेक्टिव नीश है और मुझे मुझे ऐसा लगता है कि गेमिंग यूट्यूबर्स को या बाकी लोगों को देखकर अगर तुम लोग इन्फ्लुएंस होते हो कि ये एक नेसेसरी है प्रोडक्ट, नहीं है बिल्कुल भी। आई थिंक बीस पच्चीस हज़ार रुपये जो बहुत बड़े ब्रांड्स की आती हैं, अगर तुम उनमें इन्वेस्ट करने वाले हो उससे बेटर तुम एक दस हज़ार रुपये की चेयर लेके बाकी के पंद्रह हज़ार रुपये अपनी गेम्स या फिर अपने पैशन में इन्वेस्ट कर लो तो ज़्यादा वर्थ रहेगा मेरे हिसाब से। बट हाँ, अगर तुम इतने लॉन्ग आवर्स अपने डेस्क पे बैठ के कुछ भी काम करते हो तो तुम्हें ज़रूर एक अच्छी चेयर परचेस करनी चाहिए। आज आ, सेल का टाइम चल रहा है, तुम अच्छे ब्रांड्स को चेकआउट कर सकते हो और रिसर्च कर सकते हो जिसमें तुम्हें एर्गोनॉमिक और gaming according to your choice जैसे मैंने बताया वो मिल जाएंगी। और मुझे ऐसा लगता है ये एक बहुत इंपॉर्टेंट एस्पेक्ट है जो तुम्हें कंसिडर करना चाहिए। इवन अगर तुम पीसी बिल्ड कर रहे हो और तुम लोग इसी के रिलेटेड कुछ मतलब गेमिंग के रिलेटेड या कंटेंट क्रिएशन या कुछ भी ऐसा काम करने वाले हो तो इस परचेस को भी लेकर चलो या फिर इसके लिए सेव करो, बिकॉज ये एक्चुअली काफ़ी यूजफुल एंड लाइफ सेविंग तो नहीं बोलूँगा बट स्टिल टाइम सेविंग है। <laughs> अगर कोई प्रॉब्लम हो जाएगी पीठ में फिर बाद में उस पर पैसे लगाने पड़ेंगे, कोई फ़ायदा नहीं है। इसी के लिए मैं बोलता हूँ ये चीज़ काफ़ी अच्छी है। एंड यहीं तुम्हारे भाईजान का रिव्यू खत्म होता है। तो bye bye, see you sayonara, peace out. मेरा इतना ही ओपिनियन है gaming chairs के बारे में, और अगर तुम्हें वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक सब्सक्राइब एंड शेयर ज़रूर करना। मिलते हैं आप लोगों को एक और वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।